आज बात करांगे mippa bangru के बारे में। आप सभी लोगों ने mippa bangru का नाम तो अच्छी तरह सुना होगा। हरियाणा में कंट्रोवर्सी की बात की जा mippa bangru का नाम ना हो ऐसा हो नहीं सकता। mippa bangru बहुत ही स्वादु आदमी है और वो हरियाणा से बाहर बैठा हुआ हरियाणा के आर्टिस्टों को, हरियाणा की कास्टिज्म को लगातार गालियां देता रहता है। लेकिन हरियाणा सरकार भी इस बारे में कोई संज्ञान नहीं ले रही है। mippa bangru ने हाल ही में हरियाणा के कलाकारों के बारे में भी कुछ अपशब्द कहे थे। इससे पहले भी वह जाति सूचक अपशब्द कह चुका है, लेकिन अभी तक वह सरकार की पकड़ में नहीं आया है। वह अमेरिका में बैठा हुआ ये सब कर रहा है। mippa bangru को कोई ज़्यादा काम तो नहीं है। वह यहाँ से पैरोल जंपर है और पैरोल जंप के बाद वह अमेरिका में चला गया था। उसके बाद वह समय समय पर इंस्टाग्राम पर लाइव आता है और हरियाणा के अनेक हस्तियों को गाली देने का काम करता है। तो mippa bangru को ज़्यादा सीरियस न लेते हुए उसके टॉपिक को ही बंद कर देना चाहिए, क्योंकि mippa bangru को कुछ काम नहीं है। वह शराब के नशे में ऐसी हरकतें करता रहता है। mippa bangru ने हाल ही में हरियाणा के कलाकार और sapna choudhary, फिजा चौधरी आरी वगैरह के बारे में कुछ सब शब्द कहे थे। उसके बाद से ही उसकी वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर किया जा रहा है और उसकी वीडियो बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है। हमने देखा है कि mippa bangru सदा ही कुछ जाति सूचक शब्द या कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग करता है जिससे कि लोगों की भावनाओं को आहत पहुंचती है। mippa bangru ने इस बार भी ऐसा ही कुछ किया है। इसके बाद हरियाणी कलाकारों ने भी उसके खिलाफ वीडियो बनाना शुरू कर दिया और ये कंटिन्यू चलता आ रहा है। लेकिन इसे रोककर हमें mippa bangru को इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि वह सिर्फ फेम पाने के लिए सब कर रहा है। mippa bangru के बात की जाए तो उसने ज़्यादा कुछ नहीं किया है। वह पैरोल जंप करके बाहर चला गया। उस पर इतने संगीन मामले भी नहीं है कि हरियाणा सरकार वहां से उसको उठा के लेके आए। तो उस बंदे को इग्नोर करे और सिर्फ उसको एंटरटेनमेंट के तौर पर ही लें। mippa bangru को ज़्यादा तवज्जो देने की कोई आवश्यकता नहीं है।